नमस्कार अभी हम खड़े हैं लक्षमिबाई नगर अनाज मंडी में और यहां पर गेहूं की जो आवक है वो अब धीरे-धीरे बढ़ने लगी है चुकि फरवरी का महना है और शिवरात्रिय पास है तो ऐसे में धीरे-धीरे जो नया गेहूं है वो मंडीयों में आने लगा ह अलग-अलग वराइटी का जो गेहूं है वो मंडी में आ रहा है अलग-अलग दाम के साथ जो गेहूं है वो यहां पर बिक रहा है कुछ किसान जो है वो अपने अपने गेहूं लेकर के मंडी पहुंचे हैं सीधर उनसे बातचित करेंगे कौन सा गेहूं लेकर के वो यहां किस में हमको जब हमने गहुं बोया तो मोसम की मार वगरे भी जहनी पड़ी होगी ठंड वगरे कोई असर थंड कम पड़े वह जो कितने विगा में हमने किया था यह था पांच विगा था तो यह तीस कुंटल के सम्थिंग निकला हमारा था तो छे कुंटल बिगा का उत्पादन निकला चे कुंटल प्रति बिगा बता रहे हैं यह देख सकते हैं और फिर भी हम कहें तो ठीक दाना आपके बार हां ठीक है बढ़िया है विसे क्वालिटी तो ठीक है लेकिन उत्पादन बहुत तम हुआ है लागत हमको कितनी लग जाती और फिर उत्पादन होता है तो उसमें नुकसान और फाइदा निकला तो इसमें कुछ भी फाइदा तो कुछ भी नहीं है उपर से जेब से लगेगा जो भी खर्च लगेगा इसमें ददा आज मंडी में आये हैं क्या भाव भीक अपना अभी अपना गवं पुराना गवं लोग्व ते सुली फेसल नमी के साथ अपनेक डाले टाल नियां क्या लगता आने वाले समस्वामें कितने समय बाद अच्छ अछी फसल और दाना अने ह्ज़ार से दूमर से मॉत बाधन कम हो रही है और यह जिसे ज्यादा आईगी नी आवक तो भाव भी कम होगा करीब तिस चालिश करीब अभी कम आ रही है अब यह जगह नहीं रहे हैं तो दो सो तील सो ट्राली रोड डेली आई है अपने कितने विगा में आपने तो आता है पेटिस विगा के गउं है अभी देर वालिटी देर है अभी मतलग मार्च में एंड में कटें गए कितने ट्राली जो है हमारे हां से निकलेगा मार्च से करीब परीब अब दस एक ट्राली निकल जाएं मेर्ट कर शाएं कितने प्राली यो रखके ट्रवके